नमस्कार आप सब का स्वागत है एक जाम सेंटर पर ब्लूटूट से नकल करने के मामले में पांच परिक्षार्थियों को पुलिस ने रविवार को अरेस्ट कर लिया इन में से एक ता एक जाम सेंटर गांदी नगर दी एवी था चेकिंग के दोरान पुलिस की नजर एक लड़के के कान पर गई तो कुछ संदिक द लगा ठीक से जाज की गई तो ब्लूटूट सामने आ गया जारखंड करमचारी चयन आयोग जे सैसी द्वारा इंडिया रिजर्व बटालियन नियुक्ती परीक्षा के दोरान यह मामला सामने आया बाकी चार मुन्नना भाई राची के अन्ये सेंटर से पकड़े गए राज्ये के 385 सेंटर्स पर यह परीक्षा हुई वहीं राची के 66 केंद्रों पर परीक्षा आयोजद की गई थी गांधी नगर एक जाम सेंटर पर एक परीक्षार्थी हाई टेक नकल करते हुए धराया इस परीक्षार्थी ने इनर के अंदर मुबाईल को विभिन पार्ट में विभगत कर रखा हुए था कान में ब्लूटोत के माध्यम से नकल की तैयारी में था संदेहास्पत गतिवधी के कारण इसे पकड़ा गया सेंटर सुपरिंटेंडेंट की सूचना पर पुलिस ने उसे गिरफ़तार कर लिया है गोंदा थाने में परीक्षार्थी से पूछताज चल रही है बताते चले कि पिछले सब्ता हुई इसी परीक्षा में नकल करने कराने के आरोप में 17 लोगों को पुलिस ने गिरफ़तार किया था पुलिस इस लड़के को भी उसी गिरफ़ में शामिल देख रही है जो पिछले रविवार पकड़ में आय थे पुलिस के अनुसार इंडियन रिजर्व बटालियन आय आर बी की परीक्षा में नकल के लिए एक बड़ा नेटवर्क काम कर रहा है यह हाई टेक गिरोह चार ग्रूप में भटा होता है इनके जिमें क्वेश्चन पेपर का फोटो खींचने, प्रशनों को हल करने और फिर परीक्षा हॉल में बैठे परीक्षार्थियों तक कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस और माइक्रोफोन के जरिये सॉल्व क्वेश्चन पहुंचाना होता है पिछले रविवार अरेस्ट इसने ट्वर्क का मास्टर माइंड अनूप कुमार भाइटेक चोरी कराने के लिए कैंडिडेट्स को डिवाइस उपलब्द कराता था डिवाइस कैसे और कहा लगाना है इसकी पूरी सेटिंग भी वही करता था